राज्य शिक्षा केंद्र की वेबसाइट में कक्षा पाँच व आठ के छात्रों का परीक्षा के लिए पंजीयन करने का ऑप्शन दे दिया गया है, जिनसे संस्था प्रमुख अपनी शाला के कक्षा पाँच व आठ के छात्रों का पंजीयन कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि पंजीयन करते समय इसमें जो नया ऑप्शन आया है सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का, तो इसमें हमारी शाला के छात्रों के सब्जेक्ट हम कैसे सेलेक्ट करें। वीडियो शुरू करें इससे पूर्व बताना चाहेंगे, चूंकि पंजीयन में इस बार नए ऑप्शन सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के दिए गए हैं, तो आपको सब्जेक्ट को बहुत ही सावधानी से जो शासन के राज्य शिक्षा केंद्र के निर्देश हैं इनके अनुसार ही सेलेक्ट करना है, जिससे गलतियों की कोई भी गुंजाइश न रहे। चूंकि त्रुटि सुधार बाद में हो जाता है, लेकिन इसमें काफ़ी परेशानियों का हमें सामना करना पड़ता है। तो सब्जेक्ट सेलेक्ट करते समय आपको शासन के निर्देशानुसार सावधानी रखना है। आइए देखते हैं कि सब्जेक्ट हम कैसे सेलेक्ट करें। तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें राज्य शिक्षा केंद्र की जो वेबसाइट है इसे किसी भी ब्राउज़र में ओपन कर लेना है। ओपन करने के लिए टाइप करें R S K M P dot in, इतना टाइप करके इसे सर्च कर लें। जैसे हम सर्च करेंगे हम लॉगिन पेज पर आ जाएंगे, जहां हमें अपना यूनिक आईडी और अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करके जो कैप्चा कोड दिया है इसे सेम फिल करना है और लॉगिन पर क्लिक कर दें। जैसे ही हम लॉगिन करेंगे एक नया इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा, जहां फिफ्थ एंड एट्थ एग्जाम 2022-23 का एक ऑप्शन दिया गया है। इस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप देखेंगे कि Student Verification का एक ऑप्शन दिया गया है। अब जैसे ही हमने क्लिक किया तो हमें अपनी शाला की कक्षा सेलेक्ट करना होगा कि किस कक्षा के छात्रों का हमें वेरिफिकेशन करना है। जैसे एकीकृत शाला है तो इसमें कक्षा पाँच और आठ प्रदर्शित होगी यदि कक्षा एक से आठ तक एकीकृत है, और यदि माध्यमिक शाला सिंगल है तब इसमें केवल कक्षा आठ प्रदर्शित होगी। जैसे हम किसी एक कक्षा को सेलेक्ट करते हैं कक्षा आठ और इसके उपरांत शो इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे हम शो पर क्लिक करेंगे तो हमारी शाला के कक्षा आठ के समस्त छात्रों के नाम नीचे आ जाएंगे। अब इनका वेरिफिकेशन करने के लिए एक्शन के नीचे जो सिंबल है इस पर क्लिक कर दें। जैसे हम क्लिक करेंगे तो एक पॉपअप विंडो ओपन होगी, जहां पर छात्र की जो प्रोफाइल है, डिटेल है, हमें अच्छे से चेक करना है और सावधानी से इसमें करेक्शन करना है। इसके उपरांत इसमें जो विषय है इसे भी हमें सेलेक्ट करना होगा। तो विषय सेलेक्ट करने के लिए सबसे पहले तो आप मीडियम जो माध्यम है इसे सेलेक्ट कर लें कि आप किस प्रकार के माध्यम के छात्रों की प्रोफाइल रजिस्टर्ड कर रहे हैं। जनरली गवर्नमेंट स्कूलों में हिंदी माध्यम रहता है तो आप यहां से हिंदी माध्यम सेलेक्ट कर लें, और यदि आपकी शाला में अंग्रेजी माध्यम है तो आप अंग्रेजी माध्यम या फिर जो अन्य माध्यम है इन्हें भी सेलेक्ट कर सकते हैं। सामान्यतः हिंदी माध्यम रहता है तो हम यहाँ से हिंदी माध्यम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके उपरांत यहाँ पर हमें फर्स्ट लैंग्वेज जो प्रथम भाषा है इसे सेलेक्ट करना है। तो प्रथम भाषा सेलेक्ट करने के लिए राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा पूर्व में भी आदेश जारी कर दिया गया था, जो कि दस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को जारी किया गया, जिसमें कक्षा पाँच व आठ के छात्रों के जो विषय चयन है इसके संबंध में निर्देश दिए गए थे। जैसे हम कक्षा आठ की बात कर रहे हैं तो इसमें माध्यम आप देख सकते हैं हिंदी माध्यम, अंग्रेजी माध्यम, उर्दू और मराठी, चार माध्यम इसमें दिए गए हैं। और वेबसाइट जो है राज्य शिक्षा केंद्र की, इसमें भी माध्यम चार ही दिए गए हैं। अब इसमें आप देख सकते हैं जैसे प्रथम भाषा आप हिंदी विशिष्ट सेलेक्ट करते हैं तो जो अन्य भाषाएं हैं वेबसाइट में वो ऑटोमेटिक इसमें सेलेक्ट हो जाएगी। जैसे हम प्रथम भाषा जो है हिंदी विशिष्ट इसे सेलेक्ट कर लेते हैं वेबसाइट में।
यहाँ पर फर्स्ट लैंग्वेज विशिष्ट हिंदी जैसे हमने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सेकंड लैंग्वेज जो द्वितीय भाषा है वो आ चुकी है और थर्ड लैंग्वेज जो तृतीय भाषा है आपको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। तो छात्र की जो तृतीय भाषा है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। सामान्य रूप से गवर्नमेंट स्कूलों में सामान्य संस्कृत होती है तो हम यहाँ से सामान्य संस्कृत सेलेक्ट करते हैं। आपकी शाला में जो भी तृतीय भाषा हो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके उपरांत आप देखेंगे कि जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पर ऑटो फिल हो चुके हैं। जैसे आप इस पर क्लिक भी करेंगे तो इसमें केवल एक ही सब्जेक्ट शो होगा। जैसे आप देख सकते हैं गणित, इसी प्रकार विज्ञान पर यदि करते हैं तो विज्ञान ही आएगा और सामाजिक विज्ञान में करेंगे तो सामाजिक विज्ञान आएगा। तो इस प्रकार से आप अपनी शाला के कक्षा आठ के छात्रों की जो भाषा है इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी प्रकार कक्षा पाँच के लिए भी राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा निर्देश दिए गए हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि माध्यम ऊपर दिए गए हैं और इसमें प्रथम भाषा जो भी आप सेलेक्ट करेंगे इसके नीचे द्वितीय भाषा और तृतीय भाषा दी गई है। तो आप राज्य शिक्षा केंद्र के निर्देशानुसार अपनी शाला के छात्रों की जो भाषा है माध्यम बार भाषा, इसका चयन राज्य शिक्षा केंद्र की वेबसाइट में कर सकते हैं। तो इस प्रकार जो माध्यम और फर्स्ट लैंग्वेज है इन्हें आपको बहुत ही सावधानी से सेलेक्ट करना है। साथ ही जो थर्ड लैंग्वेज है एडिशनल लैंग्वेज, इसे भी आपको अच्छे से चेक करके इसमें सेलेक्ट करना होगा। इसके अतिरिक्त जो सब्जेक्ट इसमें दिए गए हैं एक बार अच्छे से चेक कर लें, क्योंकि जैसे ही आप यहाँ पर फर्स्ट लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे सब्जेक्ट यहाँ पर ऑटो सेलेक्ट हो जाएंगे। और फाइनली अच्छे से चेक करने के उपरांत ही आपको इन्हें वेरीफाई करना है, क्योंकि इसमें आप गलतियों की कहीं भी कोई गुंजाइश ना रखें, चूँकि त्रुटि सुधार बाद में हो जाता है लेकिन इसमें काफ़ी सारी समस्याओं का हमें सामना करना पड़ता है। ये थी कक्षा पाँच व आठ के छात्रों की परीक्षा के लिए माध्यम बार विषय सेलेक्ट करने के संबंध में एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।